Dear students, welcome to my YouTube channel. Dear students, हम फ्रेगमेंटेशन पैटर्न पढ़ रहे हैं जिसमें हमने पहला जो हमारा फ्रेगमेंटेशन पैटर्न का लेक्चर था वो अल्केन्स पे था। हमने अल्केन्स में देखा था कि करेक्टरिस्टिक पीक्स कौन सी आती हैं, हम कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये स्पेक्ट्रम किसी अल्केन का है, और उसके बाद हमने वहाँ पर देखा था कि मॉलिक्यूलर ion peak की इंटेंसिटी कब ज़्यादा होती है स्ट्रेट चेन में, ब्रांच में उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है, फ्रेगमेंटेशन फेवरेबल हो जाती है क्योंकि स्टेबल कार्बोकैटायन बनते हैं। आज हम देखेंगे fragmentation pattern in cycloalkanes. Cycloalkanes में जो molecular ion peak होती है उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है। Cycloalkanes में जो molecular ion peak होती है वो अबंडेंट होती है, वो स्टेबल होती है, उस पीक की हाइट ज्यादा आती है, इंटेंस होती है। इसका मतलब ये निकला कि इसमें फ्रेगमेंटेशन कम होगी। वजह क्या है? अल्केन्स में तो हमने देख लिया था स्ट्रेट में इसलिए इंटेंस आती है क्योंकि उससे बनने वाले कार्बोकैटायन स्टेबल नहीं होते, प्राइमरी कार्बोकैटायन होते हैं स्ट्रेट में। तो ब्रांच्ड में हमने देखा था लेस इंटेंस molecular ion बनती है, लेस इंटेंस क्योंकि उससे बनने वाले फ्रेगमेंट स्टेबल होते हैं। यहाँ क्या प्रॉब्लम है? यहाँ पर एक्चुअली जब फ्रेगमेंट बनाना है तो यहाँ पर दो बॉन्ड ब्रेक करने पड़ते हैं साइक्लिक सिस्टम में। यानी फॉर एग्जांपल हमारे पास सिंपली साइक्लोहेक्सेन है। अब साइक्लोहेक्सेन के फ्रेगमेंट कब बनेंगे? जब यहाँ पर दो बॉन्ड ब्रेक होंगे। फॉर एग्जांपल ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा तो फिर भी ये हेक्सेन ही रहेगा, यानी यहाँ पर जो हेक्साइल बनेगा, जो कार्बोकैटायन बनेगा, उसके और मॉलिक्यूल के मैस में कोई फर्क नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पर लॉस तो हुआ नहीं, सिर्फ रिंग ओपन हुई है। तो फ्रेगमेंट बनाने के लिए यहाँ से एक बॉन्ड और ब्रेक करना पड़ेगा। चूंकि यहाँ पर दो बॉन्ड ब्रेक करने पड़ते हैं, यही वजह है कि यहाँ पर जो फ्रेगमेंटेशन होती है वो कम चांस होता है, इसकी molecular ion peak ज्यादा स्टेबल आती है। जब साइक्लोअल्केन जब यहाँ पर ब्रांच्ड होती है तो फिर उसमें ब्रांच निकलने का चांस बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि जो भी सिस्टम में फॉर एग्जांपल ये हमारे पास मिथाइल साइक्लोपेंटेन है, यहाँ मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो यहाँ से मिथाइल ग्रुप का लॉस इजी है as compare to the other groups. वजह क्या है? क्योंकि यहाँ पर एक बॉन्ड ब्रेक करना पड़ रहा है, साइक्लिक सिस्टम अगर ब्रेक करना है, क्लीवेज करनी है, बॉन्ड उसमें ब्रेक करना है, फ्रेगमेंटेशन करनी है, तो दो बॉन्ड ब्रेक करने पड़ेंगे, लेकिन साइड चेन को हटाना है तो एक। तो अगर सब्सटीट्यूटेड अल्केन्स होती हैं तो फिर साइड चेन का लॉस इजी होता है। करेक्टरिस्टिक पीक्स कौन सी होती हैं? इनमें एक तो पीक करेक्टरिस्टिक पीक आती है एम माइनस ट्वेंटी एट पे, यानी यहां से अल्कीन मॉलिक्यूल का लॉस हो जाता है, इथीन का। फॉर एग्जाम्पल यहां पर साइक्लोपेंटेन है, तो साइक्लोपेंटेन में यहां से ये इतना हिस्सा इथीन मॉलिक्यूल निकल जाएगा, दो कार्बन और चार हाइड्रोजन का यहां से लॉस हो जाएगा, यानी टोटल 28 का यहां से लॉस होगा। तो एक तो करेक्टरिस्टिक पीक आएगी जो कि एम माइनस ट्वेंटी एट पे आएगी, यानी मॉलिक्यूलर मैस में से 28 का लॉस होगा। बाकी सारी पीक्स वैसे ही हैं, 15, 29 है, 43 है, 57 है, यानी मिथाइल ग्रुप का लॉस हो सकता है, इथाइल का लॉस हो सकता है, प्रोपाइल है, ब्यूटाइल है, ये लॉसेस हो सकते हैं। और डिफरेंस भी क्या आएगा, 14 का। सिंपल सी बात है। यहां पर भी जो होमोलोगस सीरीज है cycloalkanes की, तो वहां पर एडजेसेंट मेंबर में सी एच टू का ही फर्क होता है। तो यहां पर जैसे एम माइनस फिफ्टीन है और एम माइनस ट्वेंटी नाइन है, दोनों में फर्क कितना आएगा, बिल्कुल अल्केन्स की तरह। यहां पर भी डिफरेंस कितना आया, 14 का। 29 और 43 यानी इथाइल और प्रोपाइल में 14 का, 43 और 57 यानी प्रोपाइल और ब्यूटाइल में कितना आएगा, 14 का। तो ये लॉस यहाँ पर जो एडजेसेंट पीक्स आएंगी साथ साथ वाले फ्रेगमेंट, उनमें 14 का या 28 का इस तरह से लॉस यहाँ पर अपीयर होता जाएगा। तो ये मैस फ्रेगमेंटेशन इस तरह की होगी, लेकिन ज्यादा जो करेक्टरिस्टिक पीक है वो करेक्टरिस्टिक पीक आएगी एम माइनस ट्वेंटी एट की वजह से, यानी इथीन के मॉलिक्यूल का लॉस होगा। जैसा कि देखें ये साइक्लोपेंटेन है और साइक्लोपेंटेन जो है इसकी Molecular ion peak आती है 70 पे, यानी ये होता है सी फाइव एच टेन, ये है मॉलिक्यूलर, ये मॉलिक्यूल है। और ये पीक जो आती है this is due to the C five H ten, ये रेडिकल कैटाइन हो जाएगा, ये Molecular ion peak हो जाएगी। देखिए इसकी अच्छी खासी इंटेंसिटी है, ये इसकी स्टेबिलिटी ज्यादा है क्योंकि यहाँ पर दो बॉन्ड ब्रेक करने पड़ने। अब यहां से अल्कीन का लॉस होगा, यानी यहां से दो बॉन्ड ब्रेक हो जाएंगे, यूं इस तरह C H two C H two, यहां पर अल्कीन का लॉस हो जाएगा C H two double bond C H two. और बाकी जो हमारे पास फ्रेगमेंट बचा है यानी सी टू एच फोर निकलने के बाद यहां पर रह जाएगा सी थ्री एच सिक्स, तो बाकी जो पीक आएगी वो सी थ्री एच सिक्स की वजह से आएगी, यानी टोटल मैस है 70, इसमें से 28 निकल गया, एम माइनस ट्वेंटी एट, यानी 70 माइनस ट्वेंटी एट यहाँ से निकला है, तो 70 में से अगर आप 28 माइनस करेंगे तो पीक आएगी 42 पे। तो यहाँ पर m माइनस ट्वेंटी एट वाली पीक जो है वो 70, अ, ये 28, 70 में से 28 माइनस करेंगे तो ये पीक आ जाएगी 42 पे। इसके अलावा यहाँ 55 पे भी पीक आ सकती है। 55 पे पीक कैसे आएगी? 55 पे पीक तब आती है जब यहाँ से C H two group with extra hydrogen निकल जाता है, यानी ये एक सी एच टू ग्रुप है और ये साथ वाले कार्बन से हाइड्रोजन लेके, और बाकी हमारे पास ये यहाँ से यानी C H two plus H C H three की वजह से एक पीक, अ, जो है वो निकलती है, तो बाकी सी फाइव एच टेन में से क्या बचेगा, एक कार्बन और तीन हाइड्रोजन कम कर दें तो ये बचेगा सी फोर एच, यहाँ पर सेवन बचेगा, और सी फोर एच सेवन जो है ये फिफ्टी फाइव पे पीक शो करेगा। तो ये, अ, जो है साइक्लोपेंटेन, इसका मास स्पेक्ट्रम इस तरह का आएगा, यानी करेक्टरिस्टिक पीक इनमें एम माइनस ट्वेंटी एट पे आती है। अब अगर मिथाइल साइक्लोपेंटेन को देख लें, मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि इसमें साइड चेन जो है उसका लॉस ज्यादा फेवरेबल है, साइड चेन जल्दी निकल जाती है क्योंकि एक ही बॉन्ड ब्रेक करना पड़ता है। तो इसका मॉलिक्यूलर मास, ये टोटल इसमें कार्बन बन जाएंगे सिक्स, तो इसका ये होगा सी सिक्स एच ट्वेल्व, और इसकी जो मॉलिक्यूलर मास है वो एटी फोर है, और एटी फोर पे पीक कब आएगी, जब इसका रेडिकल कैटाइन बनेगा, यानी ये मॉलिक्यूलर आयन पीक बन जाएगी। यहां से ये रेडिकल कैटाइन बना, ये इसकी वजह से एटी फोर पे पीक आती है। अब यहां से साइड चेन का लॉस भी हो जाता है, एम माइनस ट्वेंटी एट भी होगा। अगर मैं इसमें से इथीन का मॉलिक्यूल निकाल दूं, फॉर एग्जांपल ये मॉलिक्यूल यहां से निकल गया इथीन का C H two C H two, तो यहां से इसका मतलब है C two H four minus कर दें एम माइनस ट्वेंटी एट। जब इसमें सी टू एच फोर निकालेंगे तो सी टू दो कार्बन कम करेंगे, सी फोर चार हाइड्रोजन कम करेंगे एच एट। तो ये वाला जो फ्रेगमेंट है एक्चुअली ये सी फोर एच एट जो हमारे पास कार्बोकेटाइन बनेगा उसकी वजह से आएगा। यानी आपके पास टोटल मास 84 था, इसमें से आपने 28 माइनस करना था, तो ये आपके पास जो पीक आएगी वो 56 पे आ जाएगी। अब यहां पर इसके साथ साथ यहां से मैथिल ग्रुप भी निकल सकता था, यानी साइड चेन का निकलना यहां से इजी है, ये वाला यहां से मिथाइल ग्रुप निकल जाए। जब मिथाइल ग्रुप निकलेगा, टोटल सी सिक्स एच ट्वेल्व है, मिथाइल निकला तो इसका मतलब है कार्बन कितने बच गए, पांच, सी फाइव, और हाइड्रोजन तीन निकलने के बाद एच नाइन बच गया। तो ये पीक आती है सी फाइव एच नाइन की वजह से, ये वाला फ्रेगमेंट हमारे पास सिक्सटी नाइन पे अपीयर हो जाता है जब सिर्फ साइड चेन इसमें से निकलती है, बाकी साइक्लोपेंटेन रिंग हमारे पास बची रहती है। ये वाला, ये कार्बोकेटाइन जो है ये सिक्सटी नाइन पर अपीयर हो जाएगा। तो इस तरह से साइड चेन का लॉस भी होगा और करेक्टरिस्टिक पीक जो सबसे स्टेबल है, देखें बेस पीक, ये फिफ्टी सिक्स पे एम माइनस ट्वेंटी एट करने से आती है। इसके साथ साथ यहाँ पर फोर्टी वन पे भी एक पीक आ जाती है, फोर्टी वन। अब देखिए यहां से ये आपके पास टोटल मॉलिक्यूल है, अब आप इसमें से मिथाइल निकाल दें। जब आप मिथाइल निकालेंगे तो ये पीक आएगी सिक्सटी नाइन पे, और मिथाइल निकलने के बाद ये बच जाएगा C H two C H two, यानी साइक्लोपेंटेन, ये कार्बोकेटाइन बच गया, और ये पीक आती है सिक्सटी नाइन पे। यहां से भी ये वाला, ये पीक हमारे पास आ जाएगी सिक्सटी नाइन पे। अब इसमें से अगर इथीन का लॉस, यानी इसमें से ये जो है ये साइक्लोपेंटेन है, जब आपसे मिथाइल का लॉस यहां से करवा चुके हैं ये वाले, अगर इसमें से आप इथीन निकाल दें, ये वाला इथीन का मॉलिक्यूल यहां से निकल जाएगा, ये वाला फ्रेगमेंट सेपरेट हो जाएगा यहां से। अब ये फ्रेगमेंट निकलेगा तो बाकी यहां पर देखें तीन कार्बन बच गए, ये बच गया सी थ्री और यहां पर पांच हाइड्रोजन, दो ये सी एच टू वाले, दो सी एच टू, एक ये सी थ्री एच फाइव पे पीक आएगी, और सी थ्री एच फाइव का मतलब है ये पीक हमारे पास आ जाएगी फोर्टी वन पे। फोर्टी वन पे भी इसमें एक पीक अपीयर हो जाती है जो कि इस फ्रेगमेंट की वजह से होती है जब साइक्लोपेंटेन में से इथीन निकलती है। ये साइक्लोपेंटेन वाला जो कार्बोकेटाइन बना, जब ये फर्दर फ्रेगमेंट बनाता है तो तब फोर्टी वन पर पीक आती है। इसी तरह यहां पर फोर्टी टू पे भी पीक आ सकती है, और फोर्टी टू पे पीक कब आएगी? फोर्टी टू पे पीक तब आती है जब यहां से ये देखें, ये हमारे पास मिथाइल साइक्लोपेंटेन है, ये वाला फ्रेगमेंट यहां से अलहदा हो जाए। ये वाला फ्रेगमेंट जब अलहदा होगा तो ये दोनों फ्रेगमेंट जो हैं, ये भी फोर्टी टू मैस का होगा, ये भी फोर्टी टू मैस का होगा, तो इनमें से जो भी कार्बोकेटाइन होगा उसकी वजह से यहां पर पीक अपीयर हो जाएगी।
तो इस तरह से जो cycloalkanes हैं उनमें साइड चेन का लॉस होके, यानी डायरेक्ट मॉलिक्यूल में से भी एम माइनस ट्वेंटी एट हो जाता है। इन दोनों पीक्स का अगर आप डिफरेंस चेक करें तो ये ट्वेंटी एट का डिफरेंस है, एम माइनस ट्वेंटी एट है। और अगर आप इसका और इसका डिफरेंस चेक करें फोर्टी वन और सिक्सटी नाइन का, तो ये भी ट्वेंटी एट का डिफरेंस है। इसका मतलब है डायरेक्ट अल्केन में से साइड चेन के लॉस के बगैर भी इथीन का मॉलिक्यूल ऐसे निकल जाता है। और दूसरा है कि पहले साइड चेन निकल जाए उसके बाद उसमें से इथीन के मॉलिक्यूल का लॉस हो, तो दोनों तरह से M minus twenty eight peaks appear हो जाती हैं। इसी तरह अगर हम बाईसाइक्लोअल्केन्स को देखें, जैसा कि ये बाईसाइक्लोहेप्टेन है, टोटल इसमें सात कार्बन है, सात कार्बन है, तो इसका मॉलिक्यूलर मैस नाइन्टी सिक्स है। यहाँ पर नाइन्टी सिक्स मॉलिक्यूलर मैस है, टोटल यहाँ पर कार्बन सात है। ये हेप्टेन है, दो कार्बन ये वाले हैं, एक कार्बन दूसरा कार्बन है, इसी तरह ये दो कार्बन है C H two C H two वाले, यहाँ पर ये कार्बन है, ये कार्बन है और ये वाला कार्बन है। इस तरह टोटल यहाँ पर जो कार्बन बनेंगे वो सात बनेंगे। अगर आप यहाँ पर हाइड्रोजन निकालना चाहें तो वो ट्वेल्व होंगे। यहाँ देखें ये C H two C H two चार हो गए, ये C H two C H two आठ हो गए, ये सी एच टू दस और यहाँ एक एक हाइड्रोजन है। तो ये सी सेवन एच ट्वेल्व की वजह से यहाँ पर एक पीक आएगी, ये रेडिकल कैटाइन होगा। ये हमारी Molecular ion peak है, इसकी भी इंटेंसिटी अच्छी है क्योंकि यहाँ पर भी साइक्लिक सिस्टम है, दो बॉन्ड ब्रेक करने पड़ेंगे। अब यहाँ से एम माइनस ट्वेंटी एट पे पीक, ये अल्कीन का मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाए तो अल्कीन का मॉलिक्यूल जब इथीन का मॉलिक्यूल निकलेगा तो ये एम माइनस ट्वेंटी एट पे एक पीक आ जाएगी। यानी ये है हमारे पास सी सेवन एच ट्वेल्व, इसमें से आप सी टू एच फोर को माइनस कर दें, यानी दो कार्बन कम करें, दो कार्बन कम करेंगे तो सी फाइव रह जाएगा और चार हाइड्रोजन कम करेंगे तो एच एट रह जाएगा और ये सिक्सटी एट पे कार्बोकैटायन की पीक आ जाएगी। इस तरह से ये एम माइनस ट्वेंटी एट है, यानी इन दोनों में जो डिफरेंस आता है वो ट्वेंटी एट का आता है यहाँ और यहाँ ये एम माइनस ट्वेंटी एट इथीन का लॉस। इसके साथ साथ यहाँ से मैथल ग्रुप भी निकल सकता है। मैथल ग्रुप यानी ये जो सी एच टू है, जो बाईसाइक्लो में ये जो ब्रिज वाला कार्बन होता है, ये सी एच टू के साथ एक एक्स्ट्रा हाइड्रोजन लेकर यहाँ से निकल जाए, यानी मिथाइल ग्रुप का लॉस हो जाए तो ये इक्यासी पे भी पीक आ जाएगी। यहाँ दोनों में पंद्रह का डिफरेंस है, इन दोनों पीक्स में एम माइनस फिफ्टीन का डिफरेंस है, इसका मतलब मिथाइल ग्रुप निकला है। अब मिथाइल का मतलब है एक कार्बन कम हुआ, कार्बन कितने रह गए सिक्स, और यहाँ पर हाइड्रोजन कितने रह गए, मिथाइल का मतलब है यहाँ से हाइड्रोजन नौ रह जाएंगे।
क्योंकि यहाँ से निकला है हमारे पास H three, C H three निकाला है, यानी यहाँ पर हमारे पास जो है वो सिक्स मेंबर्ड रिंग बनने का चांस है। सिक्स मेंबर्ड रिंग, एक कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, सी सिक्स एच थर्टी ये रह जाएगा इलेवन, और फिर यहाँ पर डबल बॉन्ड होगा। ये पीक इस आइन की वजह से बन रही है, तो यहाँ से ये वाला फ्रेगमेंट भी बन सकता है, यानी सी एच टू एक एक्स्ट्रा हाइड्रोजन लेकर यहाँ से निकल जाए। इसके साथ साथ यहाँ पर सिक्सटी सेवन पर भी पीक आ सकती है, यानी यहाँ पर ये हमारे पास है नाइन्टी सिक्स पे पीक, ये तो आ गई सिक्सटी एट पे एम माइनस ट्वेंटी एट, ये एम माइनस ट्वेंटी नाइन की वजह से पीक आ रही है। और एम माइनस ट्वेंटी नाइन की पीक कब आती है? जब ये इथीन का मॉलिक्यूल एक एक्स्ट्रा हाइड्रोजन लेके यहाँ से चले जाए, एक्स्ट्रा हाइड्रोजन लेके जाएगा तो ये इथाइल की शक्ल में जाएगा, और जब यहाँ से इथाइल की शक्ल में जाएगा तो ये जो सिक्सटी नाइन वाली पीक है, सिक्सटी नाइन वाली पीक है, इथाइल ट्वेंटी नाइन, यहाँ और यहाँ अगर फर्क देखें ट्वेंटी नाइन, यानी इथाइल का लॉस है। जब इथाइल का लॉस है तो सी सेवन में से दो निकलेंगे कार्बन, सी फाइव रह जाएगा, और हाइड्रोजन पांच निकलेंगे, बारह में से पांच निकाल दें तो ये बच जाएंगे एच सेवन। तो ये सी फाइव एच सेवन वाला जो फ्रेगमेंट है ये इसकी वजह से हमारे पास एक और पीक यहाँ पर अपीयर हो जाएगी। यानी एक पीक तो सिक्सटी ये जो है हमारे पास एटी वन पे आ रही है, ये एटी वन पे ये वाली पीक आ रही है एटी वन, और फिर यहाँ पर एक और सी एच टू ग्रुप निकला है, यानी यहाँ से अगर आप एक और सी एच टू कम कर देंगे तो इसका मतलब है ये वाली पीक जो है ये इसकी वजह से आ रही है, सी फाइव एच सेवन की वजह से ये वाला फ्रेगमेंट बना है। तो इस तरह जो cycloalkanes हैं उनमें करेक्टरिस्टिक पीक जो आती है, मेन पीक आती है, वो एम माइनस ट्वेंटी एट आती है। ये था डियर स्टूडेंट्स हमारा आज का लेक्चर। नेक्स्ट लेक्चर में हम फ्रेगमेंटेशन पैटर्न इन अल्कीन्स को डिस्कस करेंगे। Thank you very much.